Levels of support for individuals with intellectual disabilities, क्या लेवल का सपोर्ट होना चाहिए? तो इसके लिए जो मेन चीज़ है वो ये है कि स्टूडेंट्स जो हैं या बच्चे जो हैं, अब Levels of Support जो है वो डिपेंड करती है उनकी डिज़ीज़ की जो लेवल है वो क्या है, और उसके मुताबिक फिर बच्चों के लिए एक तो डेली प्लान इनका बनता है जिसको इंडिविजुअल डेली प्लान कहा जाता है। और ये इम्पेयरमेंट वाले जो बच्चे हैं, इंटेलेक्चुअल इम्पेयरमेंट वाले, इनको स्पेशल स्कूल्स की तरफ रिफ़र किया जाता है और वहाँ पे टीचर्स जो होते हैं वो स्पेशल एजुकेशन वाले होते हैं जो कि स्पेशली ट्रेंड होते हैं इन बच्चों को किस तरह से डील करना है। और चूँकि ये बच्चे जो हैं टॉयलेट ट्रेनिंग इनकी बड़ी मुश्किल होती है, इनका जो इनका फूड इनटेक लेना है वो बड़ा मुश्किल है। ये बाज़ औक़ात इनको अगर इंटेलेक्चुअल इम्पेयरमेंट के साथ कुछ और फ़िज़िकल हैंडीकैप भी हैं या फिर इनको जो है ऑटिज़म एक और डिज़ीज़ है उसका भी शिकार हैं, तो फिर इनके मल्टीपल प्रॉब्लम्स हैं। तो इसलिए हर बच्चे का टीचर जो है वो इंडिविजुअल प्लान डिवाइस करता है कि आया सिर्फ सिंगल इंटेलेक्चुअल इम्पेयरमेंट का पेशेंट है तो फिर उसके लिए उसका लेवल क्या है, और माइल्ड है, मॉडरेट है, सीवियर है, उसके अकॉर्डिंग उसकी एक्टिविटीज़ प्लान की जाती हैं। और बाज़ औक़ात बच्चे एक द, एक दफ़ा जैसे उनके मूड स्विंग्स भी होते हैं, तो हो सकता है एक हफ़्ते के लिए जो आपने प्लान किया हो तो बच्चे जो हैं वो वो वाला रिस्पॉन्स एक हफ़्ते के बाद ना दे रहे हों, या दो दिन के बाद भी वो रिस्पॉन्स नहीं दे रहे होते और बहुत ज़्यादा टाइम जो है वो लगाना शुरू हो जाते हैं किसी भी एक्टिविटी को लर्न करने के लिए। तो फिर टीचर को वो प्लान चेंज करना पड़ता है दो दिन के बाद। तो एस इसलिए डिपेंड करता है कि किसी भी बच्चे को सिखाने के लिए उसको किस किस्म की सपोर्ट की ज़रूरत है, उसकी जो सिविरिटी ऑफ इम्पेयरमेंट है वो कितनी है। तो ये चीज़ें जो है टीचर्स जो हैं वो चूँकि ट्रेंड होते हैं तो वो डेली प्लान जब बनाते हैं तो वो देखते हैं कि एक बच्चा सोशली आइसोलेटेड है, एक बच्चा जो है वो सोशली जो है वो आ, अच्छा बच्चों के साथ घुल मिल जाता है, एक चूँकि हैंडीकैप भी है और फिज़िकली इम्पेयरमेंट भी उसमें अंदर है तो वो फिज़िकली अपने हाथों को या अपनी बॉडी को मूव नहीं कर सकता, जिसकी वजह से उसको खाने पीने में भी प्रॉब्लम है। ऐसे बच्चे के लिए भी डिफरेंट एक प्लान बनाती है टीचर। और बाज़ औक़ात बच्चे जो हैं वो इतनी उनकी इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी ज़्यादा होती है कि वो आई फोकस या आई कांटेक्ट भी नहीं करते, और आपकी बात जो है जब आप कह रहे होते हैं तो उस डायलॉग में से कुछ जो वर्ड्स हैं वो उनके ब्रेन तक पहुंचते हैं, लेकिन ब्रेन डिसफंक्शनिंग की वजह से वो आपकी पूरी बात सुन नहीं पाते। ये ब्रेन डिसफंक्शनिंग की वजह से भी है, हेयरिंग लॉस भी होता है, लेकिन ब्रेन डिसफंक्शनिंग की वजह से वो अपनी जो डायलॉग टीचर दे रहा होता है उसको पूरी तरह से समझ नहीं पाते, जिसकी वजह से वो आगे से जो रिस्पॉन्स है वो उस तरह का नहीं देते जो आप पूछ रहे होते हैं। तो इसलिए बच्चों को बार बार रिपीट करना चाहिए एक इंस्ट्रक्शन, ताकि बच्चे।
कि दिमाग में बार बार जब इंस्ट्रक्शन जा रही होती है तो एक टाइम पे वो आपकी बात को समझ जाते हैं। इस मौके पे साइन लैंग्वेज बड़ी इंपॉर्टेंट है। साइन लैंग्वेज जो है वो अगर आप यूज़ करें तो बाज़ औक़ात जो अब आपकी आवाज़ उनको नहीं पहुंच रही पूरी, तो आप उन बच्चों को साइन लैंग्वेज के साथ जो है अपनी बात समझा सकते हैं। और साइन लैंग्वेज इसीलिए इंट्रोड्यूस कराई गई थी कि वो तो है डेफ एंड डम बच्चों के लिए हम समझते हैं कि होती है, लेकिन बाज़ औक़ात ऐसे बच्चे जो कि आई कांटेक्ट नहीं करते, आई फोकस नहीं करते, उनकी ब्रेन डिसफंक्शनिंग की वजह से आपकी इंस्ट्रक्शंस को पूरा नहीं सुन सकते, उनको भी हम जो है वो ट्रेन कर सकते हैं इस तरह की चीज़ों में। और बहुत सारे बच्चे ऐसे देखे गए हैं कि जो पहले बड़े हाइपर थे, बड़े एग्रेसिव थे, लेकिन थ्रू मेडिकेशन और हो सकता है एक दिन छोड़ के एक मेडिसिन कोई डॉक्टर से एडवाइस करें बच्चों के लिए, तो उससे उनकी एग्रेशन काफ़ी कंट्रोल में हो जाती है। और वो ऐसा ऐसा फिर एक एक चीज़ और इनमें इंपॉर्टेंट होती है कि with the passage of time और with the passage of age इनकी इंटेलेक्चुअल इम्पेयरमेंट जो है वो ऐसा ऐसा जो है वो कम होती है और मेच्योरिटी के साथ साथ इनका जो इम्प्रूवमेंट है वो भी आती है। अब बाज़ औक़ात एक ऐसा बच्चा जो कि बीस साल उसकी उम्र हो गई है और वो उसकी जो इंटेलेक्चुअल उसकी जो इंटेलिजेंस इंटेलेक्चुअल एबिलिटी है वो पाँच साल के बच्चे के बराबर है, तो वो पाँच साल के बच्चे के के मुताबिक जो है वो एक्सप्रेस करता है अपने हालात, उसकी तरह ज़मीन पर लेट जाएगा, उसकी तरह रोना शुरू कर देगा, उसी तरह से ज़िद करेगा, उसी तरह से एग्रेशन शो करेगा। तो देखना ये है कि उस उन टेस्टों से जो स्टैंडर्डाइज टेस्ट हैं वो उसकी इंटेलेक्चुअल एबिलिटी कितनी बता रहे हैं, तो उस बच्चे को फिर उस उस इंटेलेक्चुअल एबिलिटी वाली एज के मुताबिक डील करना पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें जो स्टैंडर्डाइज टेस्ट हैं इंटेलिजेंस के वो काफ़ी हेल्प करते हैं कि उस बच्चे की इंटेलिजेंस जो है वो कितनी है, सिविरिटी कितनी है इम्पेयरमेंट की, उसके अकॉर्डिंग टीचर जो है वो अपना प्लान चेंज भी कर सकती है और नया बना सकती है।